पिछले सेशंस में हमने देखा OPERATING SYSTEM कितने प्रकार के हैं और किस किस तरह से उनका प्रयोग कहां-कहां किया जाता है। इस सेशन में हम बात करने वाले हैं OPERATING SYSTEM की सेटिंग्स के बारे में। मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं, OPERATING SYSTEM से आप कंप्यूटर में बहुत सारे चेंजेस कर सकते हैं, बहुत सारे फीचर्स को सेट कर सकते हैं और अनसेट कर सकते हैं। इसके लिए हमारे पास इस पूरा सेशन जो है ये इसी चीज़ों को लेके है कि हम क्या-क्या मुख्य कार्य OPERATING SYSTEM के द्वारा कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं, इसी सीरीज़ में हम आपको विंडोज़ 10 की कंप्लीट सीरीज़ देने वाले हैं जिसमें आप इसको प्रैक्टिकली सीख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। एक कंप्यूटर में OPERATING SYSTEM के द्वारा हम क्या-क्या कर सकते हैं। हम डिस्प्ले प्रॉपर्टीज़ को सेटअप कर सकते हैं। डिस्प्ले प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, कंप्यूटर में क्या चीज़ किस प्रकार से दिखाई देगी। जैसे अगर विंडो की ब्राइटनेस है तो उसको क्या हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, हम विंडोज़ की ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, नाइट लाइट सेटिंग्स को ऑप्शन को ऑन ऑफ कर सकते हैं, विंडोज़ में जो आइकॉन्स दिखाई देते हैं या ऐप के जो शॉर्टकट्स दिखाई देते हैं उनका साइज़ सेट कर सकते हैं, डिस्प्ले रेजोल्यूशन को हम सेट कर सकते हैं, यानी कि आप डिस्प्ले की जो रेजोल्यूशन है उसे बढ़ा या घटा सकते हैं। विंडोज़ की ओरिएंटेशन चेंज की जा सकती है। कई बार हमारे पास टच डिवाइस है तो हम उसकी ओरिएंटेशन सेट करके भी उसको ऑपरेट कर सकते हैं। ये सारी प्रॉपर्टीज़ की जानकारी विंडोज़ 10 की कंप्लीट सीरीज में अवेलेबल है, जो इस सेशन के बाद आप देख सकते हैं। OPERATING SYSTEM से आप अपने सिस्टम का टाइम और डेट भी सेट कर सकते हैं। विंडोज़ 10 में डेट टाइम की सेटिंग्स के लिए कंप्यूटर में राइट साइड नीचे की तरफ डेट टाइम शो किया जाता है। मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पे मैं केवल वो चीज़ें या वो सेटिंग्स जो की जा सकती हैं उनकी जानकारी दे रहा हूँ। प्रैक्टिकल रूप में आप विंडोज़ 10 की कंप्लीट सीरीज देखें, आपको सारे ऑप्शंस कंप्लीट पता लग जाएंगे। इसके साथ ही आप आसानी से ना केवल एग्जाम दे पाएंगे बल्कि किसी इंटरव्यू में प्रैक्टिकल रूप में पूछे हुए सारे क्वेश्चन के आंसर भी बड़ी आसानी से आप हल कर पाएंगे और इसी के साथ आपकी स्किल्स भी बढ़ जाएंगी, जिससे आप आसानी से किसी भी जॉब में काम करना भी आपके लिए आसान हो जाएगा। तो राइट साइड पे जो ऑप्शन शो किए जा रहे हैं नीचे की तरफ, वहां से सिस्टम का डेट टाइम आप सेटअप कर सकते हैं। आप उसको ऑटोमेटिकली भी कर सकते हैं और मैनुअल भी सेट कर सकते हैं। अगर आप टाइम जोन सेट कर देते हैं तो डेट और टाइम जो है वो ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा, परंतु यदि आप मैनुअल सेट करते हैं तो जो डेट टाइम आप डिसाइड करेंगे कंप्यूटर उसी डेट टाइम को शो करेगा। इसके अलावा कंप्यूटर में जब नए प्रोग्राम्स डाले जाते हैं तो आप नए प्रोग्राम्स को ऐड करने के लिए कंट्रोल पैनल में ऐड और रिमूव प्रोग्राम को सेट कर सकते हैं। आप विंडोज़ 10 में आसानी से नए प्रोग्राम्स को ऐड कर सकते हैं और पुरानों को हटा सकते हैं। विंडोज़ में काफ़ी सारी एप्लीकेशन ऐसी होती हैं जैसे जो हम इंस्टॉल तो कर लेते हैं लेकिन बाद में प्रयोग नहीं होती, तो ऐसी जो एप्लीकेशंस होती हैं आप उन्हें हटा सकते हैं और वो एप्लीकेशन जो आपको चाहिए वो इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए कंट्रोल पैनल में दी गई प्रोग्राम एंड फीचर के ऑप्शन का प्रयोग करते हैं। इंस्टॉलेशन के लिए भी आप इस फीचर का प्रयोग कर सकते हैं और अनइंस्टॉलेशन के लिए भी इस फीचर का इस्तेमाल किया जा सकता है।
इंस्टॉलेशन के लिए वैसे आप जब भी किसी प्रोग्राम को डाउनलोड करेंगे या पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड से उठाएँगे तो उस केस में सेटअप फाइल दी होती है, परंतु अनइंस्टॉल करने के लिए आप कंट्रोल पैनल में जाएँ और वहाँ से आप प्रोग्राम एंड फीचर्स ऑप्शन के साथ उस पर्टिकुलर प्रोग्राम को सिलेक्ट करें और अनइंस्टॉल कर दें। इसकी जानकारी भी विंडोज़ 10 की सीरीज में दी गई है। विंडोज़ 10 में काफ़ी सारी डिवाइसेस ऐड हो जाती हैं। यहाँ विंडोज़ 10 मतलब OPERATING SYSTEM से है, क्योंकि विंडोज़ 10 जो है बड़ा ही पॉपुलर और न्यूएस्ट OPERATING SYSTEM है, इसलिए मैं इसका एग्जांपल लेके चल रहा हूँ। आप लगभग किसी भी OPERATING SYSTEM में ये सारे कार्य कर सकते हैं जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। OPERATING SYSTEM कोई भी हो, चाहे विंडोज़ 10 है, विंडोज़ 8 है, विंडोज़ 7 है, लाइनक्स है, यूनिक्स है, उबंटू है, कोई भी OPERATING SYSTEM प्रयोग करें आप, मुख्य कार्य यही रहने वाले हैं जिनकी आप सेटिंग्स OPERATING SYSTEM से कर पाएंगे। विंडोज़ 10 की पूरी सीरीज़ यहाँ इस सेशन में जोड़ी गई है ताकि आप आसानी से इस पूरे सेक्शन को समझ पाएँ और प्रैक्टिकल इस चीज़ों को सीख पाएँ। जब आप किसी जॉब या बिजनेस में कार्य करते हैं तो इस तरह के OPERATING SYSTEM से कार्य करना और आसान हो जाता है। तो विंडोज़ 10 में आप प्रिंटर ऐड कर सकते हैं, प्रिंटर रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए आप डिवाइसेस एंड प्रिंटर ऑप्शन को प्रयोग कर सकते हैं कंट्रोल पैनल के अंतर्गत। इसके लिए विंडोज़ 10 में आप कंट्रोल पैनल पे जाएं, फिर वहां से डिवाइस और प्रिंटर ऑप्शन को सिलेक्ट करें और वहां से ऐड प्रिंटर के साथ आप अपने नए प्रिंटर को इंस्टॉल कर सकते हैं। प्रिंटर की कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स भी वहां से सेटअप की जा सकती हैं। यदि आपके पास एक से अधिक प्रिंटर है तो उस केस में आप जिस प्रिंटर को डिफ़ॉल्ट प्रिंटर बनाएंगे, जब आप प्रिंटिंग देंगे तो केवल उसी प्रिंटर से प्रिंट निकलेगा। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर आपके पास चार प्रिंटर लगे हुए हैं और आप चाहते हैं कि जब आपके पास एक पर्टिकुलर प्रिंटर से प्रिंट निकाला जाए, मान लीजिए एप्सन का प्रिंटर है, उससे आप प्रिंट चाहते हैं, तो ऐसे केस में डिफ़ॉल्ट प्रिंटर आप एप्सन को सेट कर दें, जब भी आप प्रिंट देंगे तो डिफ़ॉल्ट प्रिंटिंग वहीं से निकलेगी। अगर आप किसी प्रिंटर को हटाना चाहते हैं कंप्यूटर में से, उसे आसानी से हटा सकते हैं। OPERATING SYSTEM में ऐसे फीचर दिए जाते हैं जैसे प्रिंटर ऐड करने के लिए, वैसे प्रिंटर हटाने के लिए भी। विंडोज़ 10 में प्रिंटर को हटाना बड़ा ही आसान है। इसके लिए कंट्रोल पैनल पे जाएं, डिवाइसेस और प्रिंटर पे जाएं, आपके पास जितने प्रिंटर इंस्टॉल्ड हैं उनकी जानकारी आपके सामने रहेगी। आप राइट क्लिक करें प्रिंटर पे और जिस प्रिंटर को रिमूव करना चाहते हैं उसे वहां से रिमूव करके हटा दें। तो इस तरह से आप प्रिंटर को हटा भी सकते हैं। मैं फिर से बता दूं, यहाँ केवल थ्योरेटिकल सेक्शन है। आप इसके बाद दी गई विंडोज़ 10 की कंप्लीट ट्रेनिंग से आप पूरे की पूरी ये सारी ऑप्शंस अच्छी तरह से समझ सकते हैं, प्रैक्टिकल रूप में सीख सकते हैं। पर यदि आपको विंडोज़ 10 की पहले से जानकारी है या यदि आपको यह सारे कार्य पहले से पता हैं तो फिर उस सीरीज़ को आप स्किप भी कर सकते हैं। प्रिंटर के साथ साथ आप माउस की सेटिंग्स भी यहाँ से कर सकते हैं। इसके लिए आप फिर से कंप्यूटर की सेटिंग्स में आए, कंट्रोल पैनल में आए और माउस ऑप्शन बार पर डबल क्लिक करके वहाँ से इसको सेट कर सकते हैं। माउस की सेटिंग्स में आप बटन्स को रिप्लेस कर सकते हैं, लेफ्ट की जगह राइट, राइट की जगह लेफ्ट बटन का प्रयोग कर सकते हैं।
आप बटन की स्पीड को तय कर सकते हैं, सिंगल क्लिक की या डबल क्लिक की स्पीड को तय किया जा सकता है। आप माउस के पॉइंटर का शेप चेंज कर सकते हैं, इसमें आप माउस पॉइंटर का जो अलग-अलग तरह के शेप्स हैं उनको आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से काफ़ी सारी सेटिंग्स आप कर सकते हैं OPERATING SYSTEM में माउस में प्रयोग की जाने वाली भी। तो इस तरह से ये सारी डिवाइसेस की जानकारी मैंने केवल आपको दी है। इन सब की प्रैक्टिकल जानकारी के लिए आप विंडोज़ 10 की कंप्लीट सीरीज़ देख लें। ना केवल आप इन बेसिक ऑप्शंस को सीख पाएंगे बल्कि विंडोज़ 10 की कंप्लीट सेक्शन को समझ पाएंगे और आप उसका प्रयोग भी लाइफ में कर पाएंगे। धन्यवाद।